हेलो एवरिवान कैसे आप सब आई होब आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहां भी होंगे स्वस्त होंगे और मस्त होंगे और लगेतार मेरी वीडियो के साथ बने होंगे मैं मधू स्वागत करती हूँ यूटूब चानल इसा पेमली ब्लोक्स में और मैं बाल दोके आई थी तो अभी मैं अपना बाल को अच्छे से तावल से पोच कर उसके बाद बेडरूम में आया हूँ यहां पर मैं सीरम थोड़ा सा लगा लेती हूं क्योंकि काल भी बाल नहीं जारी थी और जो तेल रखी थी ना तेल रखके हस्बेंट थोड़ा सा मिला दिये थे तो अभी मैं थोड़ा सा सीरम लगा कर बाल को अच्छे से जार लिए उसक्पड़े को अच्छे से फोल्ड कर लूगी और फोल्ड करने के बाद में अभी लंच की जाओंगी तयारी करने अभी लंच बनाना है मोर्निंग का सभी ब्रेकफास्ट कर लिए वच्चे लोग भी हम और हस्बेंट भी ओपिस चले गए आज मुझे थोड़ा से ठीक लग रहा है बागी इतना चाहा नहीं लग रहा है अभी बाल दोके नहाई हूं थोड़ा ठंडा लग रहा है इधर मौसम थोड़ा खराब है इतना तेज धूप नहीं होगा है बादल जैसा है और इतना आज ग कर दिया है बारिस होगा साम तक अभी चावल चढ़ाएं गैस पर तो चावल बन रहा है और डाल और सब्जी बन गया है और चावल बन जाएगा तो बच्चे लोग को खाना दूंगी और वो खालेंगे तो फिर मैं भी खाना खालूंगी अभी मैं कीचन में आ गई हूं और जो डेली यूज वाले चावल है ना जो चावल बनता है डबा में चावल खत्तम हो गया था तो ये 10 केजी वाली बोरी है तो अभी जब डिलाइंस गये थे ना तो 10 केजी चावल के बोरी लाए थे 10 केजी आटा के तो चावल और आटा दोनों इसी तरह से रखा हुआ है 15 द लब इसी तरह से चलता है तो 15 दि निकल गया उसके बाद मैं ये चावल के बोरी खोल रहे हूं तो कैची से काट दूंगी और काटने के बाद मैं डाबा में भर दूंगी और मेरे घर मेना चावल के बहुत कम यूज है आटा के ज्यादा यूज होता है आटा 10-11 केजी लग जबयूज करते हैं घर पर और बाकि हम हमारे दोनों बचे ही आँ तो इतना इज नहीं होता है और चावल को टोटी बनाना होता है डश क्वेलों रोटी खाते हैं तो इसलिए हमारे घर में आटा के जादा यूज़ है चावल के बहुत कहम ही उज़ है तो इतना चावल तो दो माईना से जादा ही चले जाएगा कम नहीं जाएगा और अभी मैं सोच रही हूं ना कि आंस के लिए पापड निकाल दे और चाहर उत्र पापड इदर उदर देख रही थी तो मैंसे समाज मे इसी तरह होते हैं, बच्वे पसंद करें या ना करें किसी द्रूला कर भाला कर खिला ही देते हैं तो देखें आभी मैं दाल में तडबा लगा लिए हूं और दाल में तड़का लगाने के बाद मैं अब ईंस के लिए पापड ढोंडोंगी क्योंकि उपर में डाबा में थोड़ा ही पापड है तो मैं सुच रही थी ना कि एक डाबा है नीचे इसमें एश्टा सब समान रखती हूं ना तो इसमें होगा तो मैं चारू तरफ मतलब पापड ढूंड रही थी, मुझे कहीं नहीं मिला थोड़ा सा जो डबा में पापड था, वो ही मैं पापड छानी हूँ मुझे लग रहा था ना कि जो इस्ट्रस अमार रखती हूँ इस डाबा में इसमें मैं पापड भी रखी हूँ क्योंकि रिलाइंस ले गए थे ना तब पापड भी एक केजी खरीद के लाए थे, बाकी ना पापड सब छान के यूज हो गया है, पापड नहीं था, थोड़ा सा ही डबा में था, वो ही तलूंगी, मैं ये कब से सोच रही थी कि इस प्लास्टिक में पापड ही रखा हुआ ह बाकी इसमें पापड नहीं है, भूना हुआ चाना दाल है, तो मैं अभी जो थोड़ा सा पापड है ना डबा में वही पापड तल लूंगी, और हस्बेंट भी ना जैसे रात में आते हैं, और उनको खाने के मन करता है ना, तो हम सब सोई रहते हैं, तो अपना पापड तल यह पापड हो जाएगा, पापड तरने के बाद मैं दोनों बच्चे को खाना निकाल कि खिला दी हूँ, यह अपने लिए खाना निकाली हूँ, चावल, एक रोटी है, आलू बेगन के सब्जी है, पालक वाले दाल है, पापड है, यह देखिए, पालक वाले दाल इसलिए दोनों बच्चे खाने में पसंदनी कर रहे थे, बाकी मैं ओर लोको जब जस्ती खिलाई हूँ, तो लोक खा लिये हैं, और खाकर टीवी देख रहे हैं, और मैं भी यहाँ पर आकर बैट गी हूँ, सोफा पर और सोफा पर खाऊंगी, यह लोक के साथ बाते भी क्योंकि लंच कर लिये हैं, और अभी मैं बालकोनी में आगे हूँ, पौधा में पानी डालने, तो मैं तुलसी मैं यहाँ में पानी नहीं डालूंगी, और सारे पानी डालूंगी, क्योंकि ससुराल में जैसे बगल में ही गमी हुआ है, तो ममी बोली है, फोन का कि सासुमा क पूजा वेगरा नहीं होगा दो चार दिन तो फिन इसलिए मैं तुलसी मां को भी नहीं चूँँगी और सारी पौधा में पानी डालूँगी मैं अपने दोनों बच्चे को सुलाने के लिए लाई हूँ ति ये लोग सोएंगे देखिया अंस अदम बिल्कुल लग रहा है ना कि आप सो जाएगा क्योंकि ये रो भी रहा है और आज की वीडियो दोस्तों मेरे यहीं तक था उमीद करती हूँ आप तको पसंद आया होगा पसंद आया होगा तर लाइक जरूर कर दीजिएगा चैनल पर पली बार आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कोमेंट बक्स में सुझाओ जरूर दीजिएगा अंस बाई कर दो बाई बाई